और टोटल प्रॉफिट यहाँ पर मेरा देख सकते हो, ठीक है। ये वाला ट्रेड था मेरा नीचे वाला, ये मैंने सुबह बुक किया था और इसमें मेरा पहले ही लॉस था, तो टोटल अभी इतना हो चुका है। और यहाँ पर groww एप्लीकेशन में भी मैंने कुछ काम किया था, तो टोटल प्रॉफिट यहाँ पर भी देख सकते हो। हेलो गाइस, गुड मॉर्निंग। और दोस्तों अभी मैं अपने ऑफिस में आ गया हूँ। टाइम हो रहा है नौ बज रहे हैं पूरे, और प्री ओपन मार्केट जो सेशन होता है वो शुरू हो चुका है। तो आज अगर एस जी एक्स निफ्टी को देखें तो उसके हिसाब से मार्केट को गैप डाउन खोलना चाहिए। चलिए मैं आपको चार्ट के ऊपर दिखाता हूँ और आज किस तरीके से ट्रेड कर सकते हैं वो भी आपको चार्ट के ऊपर मैं बताता हूँ। तो यहाँ पर पूरा सेटअप मैंने कर लिया, अपने सारे अकाउंट वगैरह लॉगिन हो चुके हैं। तो यहाँ पर कल का मार्केट तो बहुत ही बुरा वाला था और लास्ट में थोड़ा सा मोमेंटम दिया था, जो कि हर किसी ने कैप्चर नहीं कर पाया होगा, क्योंकि पूरे दिन ट्रेड कर करके दिमाग ख़राब कर लिया होगा, तो इसमें तो क्या ही मूव पकड़ा होगा ये वाला। और अभी यहाँ पर एस जी एक्स निफ्टी देख सकते हो, रेड में दिखा रहा है चवालीस पॉइंट। और हमारा जो निफ्टी है यहाँ पर अभी प्री ओपन मार्केट सेशन चल रहा है, फ्लैट खुला हुआ है, मतलब गैप अप नहीं है, गैप डाउन नहीं है, अभी सिर्फ चल ही रहा है। तो चार सौ के ऊपर ही चल रहा है अभी। और टाइम यहाँ पर नौ बजकर दो मिनट हो रहे हैं, तो नौ बजकर सात मिनट पर ये ख़त्म हो जाएगा, तो पता चल जाएगा कि गैप डाउन खुल रहा है या फिर गैप अप खुल रहा है। लेकिन एस जी एक्स निफ्टी के हिसाब से गैप डाउन खुलना चाहिए, काफ़ी दिन से गैप अप गैप अप खुल रहा है, तो आज कुछ तो मार्केट में होने वाला है, एक्सपायरी है, बाकी देखेंगे आज मार्केट पकाएगा तो नहीं। और दोस्तों आज की जो रेंज की मैं बात करूँ, जो मेजर रेंज है मार्केट का, वो ऊपर ये वाला लेवल है जो कि लाइफ टाइम हाई है। अगर इसके ऊपर मार्केट निकलता है और सस्टेन करता है तो फिर मार्केट बुलिश ही हो जाएगा, नया हाई बना के जरूर आएगा, ठीक है। और जो सबसे अच्छे वाला सपोर्ट दिखाई दे रहा है वो यहाँ पे दिखाई दे रहा है, बीच में तो ये ऐसे ही साइडवेज मार्केट था। तो ये एक रेंज है मार्केट का, अगर मार्केट इन दोनों रेंज के ऊपर नीचे कहीं भी निकलता है तो वहां से कंफर्मेशन मिल जाएगा कि इधर का ट्रेड हम बना सकते हैं। तो ये मेरा मेरे लिए मेजर रेंज मैं समझता हूँ मार्केट का। बाकी इसके बीच में रहा तो उसके बाद तो फिर ऐसा साइडवेज मार्केट ही देखने मिल सकता है। अगर रेंज के बाहर निकलता है तो फिर एक ट्रेंडिंग मार्केट देखने मिल सकता है। तो उसी हिसाब से मैं आज एक्सपायरी में काम करने वाला हूँ। बाकी देखते हैं। अभी देख सकते हो यहाँ पर दो तीन पॉइंट नीचे आ गया, माइनस में आ गया है। अभी प्री ओपन मार्केट सेशन चल रहा है तो गैप डाउन ही खुलना चाहिए। और दोस्तों जितना हो सकेगा उतना मैं आपको इस वाले चैनल पर, अपने ब्लॉग वाले चैनल पर सिखाने की कोशिश करूंगा। तो आपको जो भी चीज़ सीखना रहेगा या मतलब कोई चीज़ समझ नहीं आती तो उसका, उसके लिए आप कमेंट कर सकते हो, तो मैं अपने नेक्स्ट व्लॉग में उसको एक्सप्लेन कर दूंगा या उसके बारे में आपको समझा दूंगा कि कैसे क्या करना चाहिए। तो पूरी पूरी कोशिश करूंगा मैं इस व्लॉग चैनल में, इसलिए मैंने ये बनाया है। और दोस्तों मेरा सेटअप देखकर ये सोचते होंगे या फिर मेरा जो लाइफ स्टाइल है ये देखकर सोचते होंगे, कुछ लोग कमेंट भी करते हैं कि भाई प्रॉफिट तो इतना बनाते हो, घर इतना छोटा है। और अभी पिछले व्लॉग में आ, मेरे भतीजे का बर्थडे था तो उसमें एक केक जो हमने काट काटा था तो उसमें भी कमेंट आया था कि भाई प्रॉफिट इतना बड़ा, केक इतना छोटा। तो दोस्तों ऐसा नहीं है, केक बड़ा भी ले सकते हैं, घर बड़ा भी बना सकते हैं, पर हर चीज टाइम के साथ साथ होती है, एकदम से नहीं कर सकते हैं। क्योंकि दोस्तों अगर आपने मेरा ट्रेडिंग जर्नी वाला वीडियो देखा होगा तो आप समझ सकते हैं जीरो से लेके कोटी बंगले और कार फॉर्चूनर वगैरह तक पहुंचने तक कितना लंबा समय चाहिए। क्योंकि दोस्तों जिनके पास दादिलाई या बाप का दिया हुआ प्रॉपर्टी होता है और माँ बाप शादी करा देते हैं, घर बना के दे देते हैं, तो उनके लिए लाइफ बहुत आसान रहती है। हमारे लिए, मेरे लिए ऐसा नहीं था। हमारे पास मतलब ज़मीन के नाम पे, जायदाद के नाम पे जीरो बटा सन्नाटा था, ठीक है। तो टेलर का काम करके मतलब दिहाड़ी हम कितने सौ सौ सवा सौ रुपए की दिहाड़ी बनाना शुरू करा था अब से बीस साल पहले। तो बहुत टाइम लग जाता है भाई यहाँ तक पहुँचने में भी। और ट्रेडिंग में हमें कितने दिन हुए, अभी कोई ज़्यादा दिन थोड़ी हुए। इसी में सीखना, लॉस करना और फिर धीरे धीरे लॉस रिकवर करना, फिर धीरे धीरे प्रॉफिटेबल बनना, तो एक साथ इतनी सारी चीजें कैसे हो जाएगी। और एक बात और बता दूं, मैं कोर्स अपने क्यों नहीं बेचता हूं। चाहूं तो मैं भी कोर्स बना बना के बेचूं और बहुत जल्दी मतलब करोड़पति बन जाऊं। जिस हिसाब से आज के टाइम में मुझे लोग फॉलो करते हैं तो कोर्स भी जरूर से खरीद ही लेंगे। दस बीस हजार की एप्लीकेशन बनाऊंगा और उस पर कोर्स बनाने शुरू कर दूंगा तो वहां पर लोग खरीदने भी लगेंगे। लेकिन दोस्तों ऐसा नहीं करना है, क्योंकि कोर्स बेचने वाले ऑलरेडी बहुत सारे लोग हैं, बड़ी बड़ी स्क्रीन लगा के, सेटअप लगा के दिखा देते हैं कि हम बहुत बड़े प्रोफेशनल ट्रेडर है और हमारा कोर्स ये ले लो। होता कुछ नहीं है। प्रॉफिटेबल ट्रेडर जरूर हैं, लेकिन वो दिखावे के चक्कर में कोर्स सेल करते हैं और मैं ऐसा काम बिल्कुल नहीं करना चाहता हूं कि कोर्स बना बना के बेचूं। ऑलरेडी यूट्यूब में बहुत सारे लोग हैं जो कोर्स बेच रहे हैं, बस सेल करने पे लगे पड़े हैं। सही बताऊं तो कोर्स से कुछ नहीं मिलने वाला है, आ, सिर्फ अपने एक्सपीरियंस से ही ट्रेडिंग पर जीत हासिल करी जा सकती है। और एक बात और कहना चाहता हूँ, मेरे नाम से काफी लोग जो है पेड टेलीग्राम चैनल बना के बैठे हुए हैं, मतलब वहां पर अजीब अजीब तरह की सर्विस दे रहे हैं जो कि पेड है कि दस हजार दो और तीस हजार लो, ये तीन गुना करके देंगे पैसे। तो भैया सबसे सावधान रहो, मेरा कोई भी पेड टेलीग्राम चैनल नहीं है, ठीक है। अपना जो कुछ भी है बस यही है आपके सामने। और अगर ऐसा कुछ होता तो मैं अपनी हर वीडियो में उसको प्रमोट करता। तो आपने देखा ही होगा मेरा ऐसा कुछ भी मैं प्रमोट नहीं करता हूँ, सिर्फ एक स्कैल्पिंग वाला सेटअप वाला जो वीडियो था वही प्रमोट किया है। और अब तो मैं उसको भी प्रमोट नहीं करता हूँ क्योंकि जिनको खरीदना था खरीद लिया, बाकी वो बिगनर के लिए तो है नहीं, इसलिए मैं उसे प्रमोट नहीं करता हूँ। तो प्रॉफिट देखकर बिगनर भी उसको खरीदेंगे और जिनको कोई फायदा नहीं होने वाला है। तो भाई ऐसे फेक लोगों से बचो और किसी के नाम पे जो है ठगे मत जाओ। आ, मेरे नाम पर भी बहुत सारे फेक टेलीग्राम चैनल है, फ्रॉड कर रहे हैं, और जितने भी बड़े यूट्यूबर हैं उनके नाम पर भी आपको फेक टेलीग्राम में मिल जाएंगे और फ्रॉड करने वाले लोग मिल जाएंगे, स्कैम करने वाले लोग। तो ये आपको खुद से सोचना है और खुद से चेक करना है क्या सर्विस सही है और किसकी पेड सर्विस सही है और कैसे क्या करना है। वो आ, इतना दिमाग ऊपर वाले ने सबको दिया है, ठीक है। तो खुद से दिमाग लगाया करो, अपना पैसा कहीं पे भी ऐसे मत डुबाया करो किसी को भी देकर, ठीक है। तो दोस्तों जैसा कि मैंने कहा था एसजीएक्स निफ्टी के हिसाब से मार्केट को गैप डाउन खुलना चाहिए। यहाँ पर देख सकते हो प्री ओपन मार्केट सेशन खत्म हो चुका है और यहाँ पर गैप डाउन खुल रहा है, मार्केट उन्नीस हजार तीन सौ पिचासी पे ओपन हो रहा है। तो अभी दो ट्रेड में हमारा लगभग साठ हजार का प्रॉफिट हो चुका है और इस ट्रेड का जो लॉजिक है वो चार्ट के ऊपर मैं आपको बताता हूँ। तो दोस्तों आज दो ट्रेड में मेरा उनसठ हज़ार का प्रॉफिट बुक हो चुका है। ये वाला जो ट्रेड है जिसमें नौ हज़ार का प्रॉफिट बुक हुआ है, ये सिर्फ इंटरनेट के इशू की वजह से मुझे लॉस बुक करना पड़ा, नहीं तो चालीस हज़ार तक का प्रॉफिट इसमें भी गया था जो कि मैं बुक नहीं कर पाया और फिर उसके बाद मुझे वेट करके दूसरा ट्रेड लेना पड़ा। और इस वाले ट्रेड का लॉजिक मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पर जब मार्केट ने ये बड़ा सा रेड कैंडल बनाया तो यहाँ पर एक साइन मिल गया था कि अब बेरिश होने वाला है, लेकिन मार्केट ने ऐसा किया नहीं। नेक्स्ट कैंडल ही उसके 50% से ही ऊपर मतलब बना दिया ग्रीन, जिससे कि ये हो गया था कि अभी बायर एक्टिव है। तो यहाँ पर जैसे ही थोड़ा थोड़ा सा ऊपर जाने लगा और अपने डे हाई के आसपास जैसे ही आया तो यहाँ कहीं पे मैंने इसको बाई कर लिया, लेकिन इसको थोड़ा सा मुझे होल्ड करके रखना पड़ा, तब जाके ये प्रॉफिट मेरा बना। मतलब ऐसा नहीं है कि मतलब ये वाली कैंडल में लिया और मोमेंटम कैप्चर किया, इसको होल्ड करके मुझे प्रॉफिट बनाना पड़ा। और अभी मार्केट पिछले जो लाइफ टाइम डे हाई था वो भी ब्रेकआउट दे चुका है, तो अभी मार्केट बुलिश हो गया। जो ये मेरी रेंज मैंने ड्रॉ करके रखी हुई थी तो ऊपर के साइड मार्केट ने ब्रेकआउट दिया है, तो मार्केट आज बुलिश रहने वाला है। हो सकता है सेकेंड हाफ में कुछ प्रॉफिट बुकिंग देखने मिले, लेकिन अभी मार्केट बुलिश हो चुका है।
तो गाइज अभी दोपहर के 12 बज रहे हैं और बहुत देर से मार्केट साइडवेज बुलिश है, मैंने कोई और ट्रेड नहीं लिया। अभी ऑफिस के अंदर जाके आपको दिखाऊंगा। बाहर आया था थोड़ा सा ऑक्सीजन लेने के लिए और मौसम बहुत अच्छा हो रहा है। सुबह से हल्की हल्की सी बारिश हो रही है। मौसम मैं आपको दिखाता हूँ। यहाँ पर बच्चे, ये यहाँ मेरा बच्चा है, खेल रहा है यहाँ पे और चिल्ला रहा है बहुत तेज़। तो देखिए यहाँ पर कितना अच्छा मौसम हो रहा है। तेज़ बारिश तो नहीं है लेकिन हल्की हल्की बारिश हो रही है सुबह से ही। देख सकते हो हल्का हल्का सा पानी भरा हुआ है गांव की सड़कों पे। काफ़ी दिन से बहुत ज़्यादा गर्मी हो रही थी तो इस बारिश से गर्मी से भी राहत मिली है। तो चलिए अभी चल के मैं आपको ऑफिस में दिखाता हूँ अभी क्या-क्या मैंने किया है और groww एप्लीकेशन में जो मैंने किया है वो भी आपको दिखाता हूँ। तो चलो अंदर चलते हैं ऑफिस में। तो दोस्तों अभी मैं आपको दिखाता हूँ यहाँ पर मार्केट के क्या हाल चल रहे हैं। तो देख सकते हो मार्केट देखने में तो बुलिश लग रहा है काफ़ी, लेकिन प्रीमियम उतने ज़्यादा यहाँ पर नहीं बढ़ रहे हैं, बहुत ही ज़्यादा साइडवेज है। देखो कितना छोटा मूव दे रहा है जो ऑप्शन का चार्ट है। तो यहाँ पर उतना कोई ख़ास मज़ा नहीं आ रहा है और देख सकते हो मेरा जो प्रॉफिट था अभी तक वही है, कोई और ट्रेड मैंने नहीं किया है। और ये मेरा ग्रो एप्लीकेशन का अकाउंट है, इसमें मैंने दो ट्रेड लिए थे जो कि कॉल साइड में थे और मैंने यहाँ पर टोटल प्रॉफिट इसमें अभी तक बुक किया है तैंतीस सौ छियासी रुपये का। तो दोस्तों जब भी मार्केट ऐसा साइडवेज बुलिश रहता है या फिर साइडवेज बेरिश हो या साइडवेज ही मार्केट हो, तो ऐसे में कभी भी एंट्री नहीं लेनी चाहिए, वहाँ पर आपकी पोजीशन अटक जाती है और प्रॉफिट नहीं मिल पाता है। प्रीमियम डीके की वजह से लॉस ही फेस करना पड़ता है, लॉस ही बुक करना पड़ता है, चाहे आप स्कैल्पिंग करो या फिर होल्ड करो। फिर साइडवेज मार्केट में स्कैल्पिंग करने का तो कोई मतलब नहीं है, मतलब आपको होल्ड ही करना पड़ेगा और होल्ड करने के चक्कर में वो आपका लॉस ही बढ़ता चला जाएगा प्रीमियम डीके की वजह से। बाकी आप में से कितने लोग हैं जो सुबह से ट्रेड कर रहे थे इस साइडवेज मार्केट में, वो कमेंट करके ज़रूर बताना, ठीक है। मैं तो बैठ के आराम से इंतज़ार कर रहा था और देख रहा था कि कुछ मोमेंटम आएगा तभी मैं ट्रेड करूँगा। मार्केट देखने में भले से बुलिश है लेकिन प्रीमियम वहाँ पर उतने ज़्यादा नहीं बढ़ रहे हैं, तो ऐसे में कोई फ़ायदा नहीं है ट्रेड करने का।
दोस्तों चारों तरफ का मौसम बहुत ही बेहतरीन है। सुबह से बारिश पड़ रही है और बारिश भी अच्छी वाली पड़ी थी, लेकिन अभी फ़िलहाल जो है बारिश रुक गई है। और बारिश पड़ने के साथ आज है एक्सपायरी का दिन और आज के दिन जब से सलीम सुबह से ऑफिस में घुसा हुआ है अभी तक बाहर नहीं निकला। काफ़ी टाइम हो गया है। मुझे लगता है कि ऑफिस में चल के देखना चाहिए कि आखिर उसके क्या हाल है, वो कर क्या रहा है सुबह से। तो दोस्तों फाइनली मैं पहुंच गया हूं ऑफिस में और चेक करता हूं यहाँ पर। ये चेक करो यहाँ पर क्या चल रहा है। सुबह से मार्केट में घुसे हुए हो आप और अभी तक निकले नहीं, यानी कि ऑफिस में घुसे हो मार्केट में। सॉरी हर बार गलत बोल देता हूँ। आखिर यहाँ पर चल क्या रहा है और वैसे भी आज एक्सपायरी थी।
तो दोस्तों आज जैसे कि एक्सपायरी थी, मार्केट ने काफ़ी देर पकाया। आज पूरे दिन मार्केट जो है साइडवेज रहा है, एक रेंज में फंसा रहा है। मैं आपको दिखाता हूँ यहाँ पर। तो यहाँ पर देख सकते हो सुबह एक मोमेंटम दिया मार्केट ने, उसके बाद एक रेंज में फंस गया जहाँ पर प्रीमियम बिल्कुल भी मूव नहीं कर रहे थे। बहुत ही घटिया मूव था जिसकी वजह से मैंने कोई भी ट्रेड नहीं लिया यहाँ से लेके यहाँ तक। और ये घंटों का समय है, ऐसा नहीं है कि ये दस पंद्रह मिनट का समय है। तो मैंने इंतज़ार किया, जब ये एक मोमेंटम आया, इस ब्रेकआउट, ये जो ब्रेकआउट दिया इसने अपने डे हाई का, तो यहीं पे मैंने एक स्कैल्पिंग ट्रेड मारा और यहाँ पर प्रीमियम में भी जंप आया और टोटल प्रॉफिट यहाँ पर मेरा देख सकते हो, ठीक है। ये वाला ट्रेड था मेरा नीचे वाला, ये मैंने सुबह बुक किया था और इसमें मेरा पहले ही लॉस था, तो टोटल अभी इतना हो चुका है। और यहाँ पर ग्रो एप्लीकेशन में भी मैंने कुछ काम किया था, तो टोटल प्रॉफिट यहाँ पर भी देख सकते हो।
ये तो बहुत ही तगड़ा कमाल किया है आज। मैं तो सोच रहा था पता नहीं यार सुबह से सलीम ऑफिस में गया हुआ है, बड़ी टेंशन वाला मसला लग रहा है मुझे कि शायद लॉस ना हो गया हो कहीं।
लॉस की बात तो ऐसी है, देखिए दोस्तों मार्केट में अगर काम करना है जितना पेशेंस के साथ बैठोगे उतना ज़्यादा अच्छा है। बार बार ट्रेड लेने से मैं भी फंस जाता हूँ, ऐसा नहीं है कि अगर ये जो साइडवेज मार्केट है इसमें मैं बार बार ट्रेड करता तो मेरा भी आज बड़ा लॉस होता, ठीक है। लेकिन मैंने ऐसा नहीं किया, बैठा रहा, इंतज़ार करता रहा, बोर भी हुआ, मैंने टैब में कुछ म्यूज़िक वगैरह सुने, मतलब टाइम पास करने के लिए। बस यही मैं इंतज़ार में था कि कब रेंज का एक ब्रेकआउट मिले और मोमेंटम मिले तब मैं ट्रेड लूँ। तो मैंने एक छोटा सा ट्रेड मारा जिसमें एकदम से मुझे प्रॉफिट मिला। और ऐसा ही आपको करना चाहिए। अगर आपको पूरे दिन स्क्रीन पे बैठना है तो वेट करो, अगर मार्केट साइडवेज है तो वेट करो, नहीं तो अगर मोमेंटम में आपको सुबह ही प्रॉफिट हो जाता है तो उसके बाद मार्केट को बंद करके भाग जाओ, मार्केट को देखने की ज़रूरत ही नहीं है। मुझे आज ये था कि आज एक्सपायरी का दिन है तो हो सकता है एक मोमेंटम मिले सेकेंड हाफ के बाद, जो कि अभी मुझे नज़र आया था, उसी पे मैंने स्कैल्पिंग मार दिया और अपना प्रॉफिट बुक कर लिया।
दोस्तों शाम का वक्त है और पाँच बजने वाले हैं और मार्केट बंद हुए हुए भी काफ़ी देर हो गई है और हमारे गांव में मौसम ख़राब होने की वजह से लाइट भी नहीं है काफ़ी देर से, और इसी वजह से सलीम ने बाहर ये चारपाई डालकर यहाँ पर आराम कर रहा है इस समय और टाइम पास करने के लिए जो है फ़ोन चला रहा है अपना। पता नहीं फ़ोन में क्या देख रहा है, बहरहाल इस समय तो फ़ोन ही चल रहा है।
तो दोस्तों आराम वगैरह सब कुछ हो गया है और शाम का टाइम है और बारिश का भी मौसम था आज पूरे दिन, तो मन कर रहा है पकौड़ी खाने का। तो बाज़ार में चलते हैं और हमारे यहाँ बहुत ही अच्छी पकौड़ी बनाई जाती है, तो चलते हैं, आपको दिखाएंगे कैसी पकौड़ी बनती है और बड़ा ही मज़ा आता है पकौड़ी खाने में सच में ऐसे मौसम में। तो चलिए चलते हैं।